मेरट में देर रात धागा बनाने की फैक्टरी में भीसर आग लग गई देखते देखते आग ने विक्राल गूप ले लिया जिसके बाद आग फैक्टरी के आसपास के मकानों को भी अपनी चपेट में ले लिया लोगों ने आग निकलती देखकर दमकल विभाग को तुरन सूचना दी जिसके बाद दमकल विभाग की बारा गाड़ियों ने चार घंटे बाद आग पर काबू पा लिया मामला मेरट के थाना पतारपुर छेतर के उद्द्योग पूरफ इलाके में पारस टेक्स्टाइल नाम की धागा बनाने की फैक्टरी में भीसर आग लग गई राकेश जैन की इस फैक्टरी में आग लगने के कारोनों का अभी तक पता नहीं चल सका वोई फैक्टरी में अगनी समन यंत्र नहीं थे जिसको लेकर अब अगनी समन विभाग ने जाँ सुरू कर दी है हाला कि आग कैसे लगी इस पर अभी तक कोई भी अधिकारी इस पर जवाब नहीं दे पाया है कलीमत यही रही कि अभी तक कुछ भी हताहत नहीं हुआ बीरो रिपोर्ट आई प्यान